नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल पे। इसका नाम है डिस्कशन विद Manoj और जहां पर हम डिस्कस करते हैं वैकेंसीज को बहुत ज़्यादा डिटेल में। तो दोस्तों आज इसी क्रम में मैं आपके लिए Indian Bank में ओपन हुई 300 वैकेंसीज, जिसका नाम है Local Bank Officer, पोस्ट का नाम है। टोटल 300 वैकेंसीज हैं जिनके ऊपर मैं बात करने वाला हूं। कोई भी डिग्री अगर आपने करी है तो भी आप इसे भर सकते हैं, कोई भी डिग्री, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, आपकी उम्र जो है वो 20 से 30 साल की होनी चाहिए। जनरल वालों के लिए हज़ार रुपये की फ़ीस है और SC, ST और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये की फ़ीस है। ठीक है, बाकी डिटेल मैं इस वीडियो में धीरे धीरे बताऊंगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए और ध्यान से देखिए। इससे पहले मैं वीडियो में आगे जाऊँ, कुछ जानकारी आपको दे देता हूँ। मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाया हुआ है R R B junior engineer का, है ना, तो आप उसे भी जा कर के देख सकते हैं, तो एक बार उसे देख लीजिए, क्योंकि देखिए कल Last Date है। ठीक है, मैं पहले एक सेकंड पेन टैब जो आ, क्या है ना, इसकी जो Last Date है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त है, ठीक है, 2024। और आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ आज 28 अगस्त है, तो आपको थोड़ा सा पहले काम करना पड़ेगा। अगर आपने अभी तक वो फॉर्म नहीं भरा है तो भर दीजिए जाकर के, वो वीडियो एक बार देख लीजिए, आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है ना। अभी अब बात करते हैं इस वाले की। देखिए तो Indian Bank में ये देखिए, यहाँ पर मैंने आपको बताया Local Bank Officer है ना, इसकी जो Total Post है, ठीक है, जो Total Post है वो है 300 के आसपास। ठीक है, डिटेल पूरी इस टेबल में यहाँ नीचे दी हुई है, कौन कौन से स्टेट से आप भर सकते हैं। लेकिन आप याद रखिए, आप जो एप्लीकेशन फॉर्म है, है ना, एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो सिर्फ एक ही स्टेट से भर सकते हैं, ओनली वन स्टेट। ठीक है, और किसी स्टेट के लिए आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जिस भी स्टेट में आप इसे सिलेक्ट हो, अगर हो गए इसमें, तो आपको कम से कम 12 साल, है ना, तो यहीं पर काम रह करना पड़ेगा, या फिर कह लीजिए कि अगर आपका एक प्रमोशन हो जाता है तो, तो आपको यहीं पे रहना पड़ेगा, है ना। मतलब एक प्रमोशन हो जाएगा तो आप तबादला ले सकते हो, अगर प्रमोशन नहीं मिलता तो फिर 12 साल, इन दोनों में से जो भी चीज़ें पहली हो जाएंगी वो वाली बात है, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि आपको जो है एक बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। बॉन्ड जो है वो 2 साल का रहेगा आपका, ठीक है, और ये 2 लाख रुपए का है, ठीक है। तो ये 2 साल में अगर आपने पहले छोड़ा तो 2 लाख रुपए आपको पे करने पड़ेंगे, और भी कुछ अमाउंट आपको पे करने पड़ेंगे, उसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो एक ही एप्लीकेशन भरना है, एक ही राज्य से भरना है, 12 साल तक आप वहीं रहने वाले, इसलिए बहुत सोच समझ के इस फॉर्म को भरिएगा। 300 वैकेंसीज हैं टोटल, डिटेल में नीचे बता दूंगा आपको। एज का ऐसा है इसमें, है ना, एज का ऐसा है कि आप मिनिमम 20 साल और ये ये मिनिमम है, ठीक है, और जो मैक्सिमम है वो आप 30 साल के। लेकिन ये जो यहाँ पर दिखा रहता है ना, ये जो अपर लिमिट दिख रही है आपको एज की, ये जनरल के लिए है, है ना, जनरल जिसको अपन अनरिजर्व्ड भी कहते हैं, ये उनके लिए होती है तीस साल मैक्सिमम, ठीक है। बाकियों को छूट मिलती है, है ना। अब कितनी कितनी छूट मिलती है वो भी मैं बता दूंगा नीचे की तरफ। हालांकि ये आपको सबको पता रहता है कि एस सी एस टी जो है, ये जो तीस लिखा है ना, इसमें पाँच साल आप जोड़ लो, इतनी आपको मिलेगी। वहीं पर जो ओबीसी में एनसीएल में आते हैं, बहुत ध्यान देना, नॉन क्रीमी लेयर में जो आते हैं उनको तीन साल की छूट मिलती है एक्स्ट्रा, तो ये तीस से उनके लिए तैंतीस हो जाएगा, एस सी एस टी के लिए ये तीस से पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। ऐसी पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी को दस साल मिलती है, ठीक है ना। और ऐसे ही चलते जाएंगे अपन, थोड़ा सा और समझेंगे धीरे धीरे बात को। फीस की मैं अगर आपसे बात करूं साहब, तो फीस बहुत ध्यान सुनिएगा, जनरल के लिए है ना, सभी ओबीसी वालों के लिए, चाहे वो क्रीमी लेयर में हो चाहे नॉन क्रीमी लेयर में हो, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वालों के लिए, ठीक है, इन सब के लिए जो फीस रखी गई है वो थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है। इसके अलावा अगर आप एससी से आते हैं, अगर आप एसटी से आते हैं, या फिर आप आते हैं पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में, तो आपको फ्री नहीं है, एक सौ पचहत्तर रुपये फीस अभी भी देनी ही है। क्लियर है कहानी, ठीक। और कोई भी है ना, डिग्री तो कोई भी चल जाएगी, है ना, एनी ग्रेजुएट्स, साफ साफ बोला गया है, एनी ग्रेजुएट्स कैन अप्लाई, ठीक है, कैन अप्लाई। पूरी तरीके से सरकारी जॉब है भैया, परमानेंट जॉब है, Indian Bank है, आप इसके बारे में सर्च भी मार सकते हो, है ना। ये लिखा भी है, देखो जरा, पब्लिक सेक्टर बैंक है, जो भी पब्लिक सेक्टर होता है वो सारा कुछ तो आ, आपको पता सरकारी होता है। इसका जो हेड क्वार्टर है वो चेन्नई में है। इन्होंने ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट करवाया है, ठीक है। अब आगे बढ़े, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस टेबल पर, देखिए कौन कौन से राज्य में वैकेंसीज ओपन है। फॉर्म आप कहीं से भी भर सकते हैं, चिंता मत करिए, मैं सेंटर वगैरह के लिए आपको बता दूंगा, है ना, कि जैसे मान लो अगर यहाँ पर जैसे देखो मैं बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ आपको ये पूरी बात। जैसे मान लीजिए वैकेंसी है कहाँ कहाँ पे, कौन कौन से राज्य में, एक तमिलनाडु, पौंडीचेरी में, है ना, और कर्नाटका में है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में है, महाराष्ट्र में है, गुजरात में, बस इसके अलावा कहीं नहीं है। अब मान लो कि जैसे कि मैं मध्य प्रदेश का हूँ, मुझे इसे भरना है, तो क्या मैं नहीं भर सकता? नहीं, आप भर तो सकते हो, और आपको सेंटर भी जो है वो मध्य प्रदेश का ही मिलेगा। अब इनके पास जो लिस्ट अभी पीडीएफ में दी हुई है, मध्य प्रदेश में सभी जिले सेंटर नहीं बनाए गए हैं, सिर्फ यहाँ पर भोपाल ही बनाए गए हैं जहाँ मैं बैठा हूँ, मैं भोपाल से ही हूँ, राजधानी है, बनी बात है, सेंटर तो होना ही था। तो इसकी एक ही आ, सेंटर है, वो है भोपाल। तो आप जब सोच समझ के भरे ना, तो आप ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे इस बात का। अब एक चीज़ और यहाँ पर बोलबाला है कि आप देख रहे होगे तमिल, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, तो बनी बात है इनकी लोकल लैंग्वेज आप, क्योंकि आप क्या बनने जा रहे हो, आप बनने जा रहे हो local language officer, local bank officer है ना, सॉरी या लोकल बैंक है, तो लोकल बैंक मतलब वहाँ के लोकल लोगों से मिलना है आपको। तो लोकल फिर आपका क्या है कि ये लोग क्या करेंगे, रिटर्न टेस्ट भी लेंगे और आपका इंटरव्यू लेंगे, लेकिन इंटरव्यू और रिटर्न टेस्ट के बीच में ही आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी आपको लोकल लैंग्वेज के बारे में रीडिंग करना आना चाहिए, राइटिंग करना आना चाहिए, है ना, रीडिंग राइटिंग और क्या बचा, और बोलना, स्पीकिंग, ये तीनों चीज़ें आनी चाहिए। इसका आपका एक प्रोफेशनल टेस्ट होगा। ये टेस्ट पूरी तरीके से क्वालिफाइंग नेचर का, इसका नंबर नहीं जुड़ेंगे, लेकिन इसे आपको क्वालिफाई तो करके दिखाना पड़ेगा। क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप बस हो गया, अब आपका इंटरव्यू भी नहीं होगा, तो आपको क्वालिफाई करना है, इसको याद रखना। तो पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, ये तीन घंटे का पेपर है, रिटन टेस्ट भी तीन घंटे का है साहब। क्या क्या इसमें आएगा मैं अभी सब बता दूंगा। इंटरव्यू आपका सौ नंबर का होगा, ठीक है, ठीक है, इंटरव्यू सौ नंबर का है। बीच में तो रिटन टेस्ट जब आप पास कर लेंगे तब आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग चेक की जाएगी। क्वालिफाइंग नेचर का, इसके नंबर उम्बर नहीं होंगे। इसका जब आप क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका इंटरव्यू होगा सौ नंबर का, और फिर मेरिट लिस्ट बनेगी और फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। फॉर्म कब से ओपन है मैं बता दूं, तेरह अगस्त से ये फॉर्म ओपन है और Last Date इसकी दो, दो जो है सितंबर है, ठीक है ना। तो बहुत जल्दी जल्दी से काम करिए क्योंकि हम डेट के काफ़ी क्लोज ही हो गए यहाँ पर, ठीक है। तो 300 वैकेंसीज कैसे हैं, जरा उस वैकेंसी पर नज़र डाल लीजिए और लोकल लैंग्वेज देख लीजिए। अगर आप तमिलनाडु पुडुचेरी भरना चाहते हैं तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज जो प्रेफर्ड की गई वो तमिल है। कर्नाटका की कन्नड़ है एज वी ऑल नो, और आंध्र प्रदेश तेलंगाना की तेलुगु, महाराष्ट्र की मराठी, गुजरात की गुजराती। टोटल जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है वो तमिलनाडु पुडुचेरी में ही है, टोटल 160। कैटेगरी वाइज आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, एससी की 24 है, एसटी की 12, ओबीसी की 43, ईडब्ल्यूएस की 16, जनरल की 65। और ये यहाँ पर आपको जो दिख रहा है ये हमारे दिव्यांग भाई बहनों के लिए है, जिसमें H I, O C, V I और I D, intellectual disability, visual है ना, वी आई मैं भूल रहा हूँ, फुल फॉर्म भूल रहा हूँ इसका, पर ठीक है कोई बात नहीं है, वो भी मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे। अच्छा, आपको स्क्राइब भी मिल सकता है, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना, स्क्राइब भी मिलेगा। स्क्राइब आपको खुद से ही लाना पड़ेगा। तो बनी बात है, स्क्राइब के कुछ नियम होते हैं। स्क्राइब का नियम क्या होता है, वो आपसे कम पढ़ा लिखा होना चाहिए, है ना। दूसरा, आपका स्क्राइब एक ही समय पे दो लोगों का स्क्राइब नहीं हो सकता, वो आप ही का स्क्राइब होगा, आपसे कम पढ़ा लिखा हो, उसकी अंडरटेकिंग भी देनी पड़ेगी आपको, है ना, कि आप इसको बना करके ला रहे हैं, वो कितना पढ़ा लिखा, उसमें सारी चीज़ें होंगी, उसमें आपके साइन होंगे, उसके साइन होंगे, है ना। आ, इनके लिए भी शायद कुछ एडमिट कार्ड जारी होता है कि भाई हाँ इनके साथ ये आ रहे हैं, वो आपको बताना पड़ता है। और कहीं पर भी ये नहीं लगना चाहिए कि स्क्राइब खुद से पेपर सॉल्व कर रहा है, ठीक है ना, ये लगेगा तो भी आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। तो थोड़ा स्क्राइब की भी सुविधाएं आपको मिल रही है, थोड़ा ध्यान दीजिए। स्क्राइब मतलब हेल्पर हो जाता है, यही जानते होंगे दिव्यांग भाई बहन हमारे। इसके बाद आप बाकी वैकेंसी देख सकते हो, कर्नाटका में पैंतीस है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना में पचास, महाराष्ट्र में चालीस और गुजरात में पंद्रह, ठीक है ना। बाकी वैकेंसी आप ये देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से मैच करके, ठीक है। डेट मैंने आपको सारी बताई दी है और ये यहाँ पर मामला आगे बढ़ता है। तो जैसा कि बताया गया है, ये देखिए ज़रा बारह साल, ये पूरी चीज़ें मैंने आपको बता दी है कि स्टेट वाइज वैकेंसी जहाँ के लिए भरोगे वहीं सिलेक्ट होगे, एक ही स्टेट आप भर सकते हो, है ना। और रीडिंग राइटिंग वगैरह सब आना चाहिए, सब मैंने आपको बता दी, चिंता मत करिए आप, ठीक है ना, हर चीज़ मैंने बता दी है। अच्छा, और खैर ये जानकारी मुझे नहीं लगता आपके काम की, पर ठीक है, जाने देते हैं अभी, कुछ मामला हैं। इस सिलेक्शन के बाद की प्रोसेस है, मतलब हो जाओगे जवाब, ये प्रमोशन से रिलेटेड है। इनका ये कहना है कि भैया अगर आप शेड्यूल कमर्शियल बैंक में हुए तो हर साल आपको आ, कुछ इंक्रीमेंट होगा, लेकिन अगर आप उसके शेड्यूल कमर्शियल बैंक के सब्सिडियरी के लिए सिलेक्ट हुए तो फिर आपको कोई इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा, not eligible for one increment, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, मतलब एक मिलेगा एक नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ है। इसमें कुछ भी लेना देना नहीं है, प्रायर एक्सपीरियंस का कुछ भी लेना देना नहीं है, तो उसको भी जाने दीजिए यहाँ पर। और ये देखिए डिग्री वगैरह मैंने बता दी थी, एज वगैरह मैंने आपको समझा दी। यहाँ पर आप एज देख सकते हैं किसको कितनी छूट मिल रही है, है ना। पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी को दस साल की छूट है, एस सी एस टी को पाँच साल, O B C N C L को तीन साल की, ठीक है ना। और अगर कोई उन्नीस सौ चौरासी के दंगों से इफेक्टेड परिवार है तो उसके लिए पाँच साल की छूट है, लेकिन उसके लिए उन्हें शो करना पड़ेगा कि वो वहाँ थे, तो उसके लिए कुछ प्रमाण पत्र लगते ही लगते हैं, ठीक है। और एक बात बता दूं, जितनी भी आपको छूट चाहिए, चाहे वो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए हो या आप S C S T O B C कोई भी आप कैटेगरी बता रहे हो, आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट होना ही होना चाहिए। बात समझ में आ गई थी। और यहाँ पर ये देख लीजिए, मैंने बताया था ना वो जो ओसी कैटेगरी आ रही थी दिव्यांगजन में, है ना, ओसी, ये है ओसी कैटेगरी, इसमें लेप्रोसी क्योर्ड आ जाते हैं, एसिड अटैक विक्टिम आ जाते हैं, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी वाले आ जाते हैं, ड्वार्फिज्म एक सौ चौवालीस या सैंतालीस सेंटीमीटर से जिनकी हाइट कम होती है ना उसको, हाँ ये देखो लिखा है एक सौ सैंतालीस है ना, कम है तो वो ड्वार्फिज्म यानी बौनेपन में आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, ऐसे वी आई, वी आई मैं बोल रहा था ना, विजुअल इम्पेयरमेंट हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। फिर यहाँ से हियरिंग इम्पेयरमेंट हो जाएगा, ये आईडी हो जाएगा, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, मल्टीपल डिसेबिलिटी मतलब वो सारे के सारे मिला करके एक बार में आ जाए, ठीक है। पूरा फॉर्म बैंक वाला ही है, आप चिंता मत करिए। स्क्राइब की जो सुविधाएं थी मैं आपको जो बता रहा था वो पूरा का पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये पूरी गाइडलाइंस उसके बारे में। और ई डब्ल्यू एस किसे कहते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस, ये देखिए पेपर में आ जाइए, रिटन टेस्ट के लिए मामला ये रहा, सब्जेक्ट ये रहा भैया, रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड है, है ना। नंबर ऑफ क्वेश्चन टोटल पैंतालीस रहेंगे, टोटल मैक्सिमम मार्क्स साठ हो जाएगा, और मीडियम आपका जो रहेगा वो इंग्लिश और हिंदी रहेगा। साठ मिनट का आपको ये मिलेगा। देखो time allotted for each test, separated time है, तो जैसे साठ मिनट खत्म हो जाएंगे फिर आपका अगला सेशन ओपन हो जाएगा जनरल अवेयरनेस या इकोनॉमी या बैंकिंग वाला। चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स के ही है, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा और पैंतीस मिनट का इसका टाइम है। जैसे ही खत्म होगा अगला चालीस मिनट शुरू हो जाएगा इंग्लिश लैंग्वेज के लिए, है ना। पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे चालीस नंबर के, और ये सिर्फ इंग्लिश में बनी बात है, इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट है। अगला आपका जैसे चालीस मिनट खत्म होंगे तो अगला पैंतालीस मिनट ओपन हो जाएंगे, जिसमें डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन होगा। पैंतीस क्वेश्चन है, साठ नंबर के हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप देखो टोटल एक सौ पचपन क्वेश्चन हो जाते हैं और दो सौ आपके मार्क्स हो जाते हैं। तीन घंटे आपको मिलेंगे इस पूरे टेस्ट के लिए, तो तीन घंटे का पेपर है तो बहुत आराम से करिएगा। एक चौथाई मार्क्स कट जाएंगे अगर आपने गलत आंसर दिया तो, ठीक है। और इंटरव्यू आपका सौ नंबर का होगा, पहले बता दिया गया। पासिंग मार्क्स कुछ इस तरह से बनाए गए हैं, क्वालिफाइंग इस तरह से होगा कि अगर आपको रिटन टेस्ट क्वालिफाई करना है तो चालीस परसेंट नंबर लेकर के आने पड़ेंगे जनरल वालों को और ई डब्ल्यू एस वालों को, और पैंतीस परसेंट नंबर लाने पड़ेंगे टोटल का S C S T O B C और person with benchmark disability को। क्लियर है कहानी?
ठीक। और इंटरव्यू की भी यही सेम कहानी है, जनरल और उसके हिसाब से जो बताया गया मैंने, है ना। वेटेज और टेस्ट इंटरव्यू कुछ इस तरह से एट्टी टू ट्वेंटी, मतलब टेस्ट इंटर रिटन टेस्ट को जो वेटेज मिलेगा मेरिट लिस्ट में वो अस्सी का है और इंटरव्यू को जो मिलेगा वो बीस प्रतिशत का है, ठीक है। मेरिट लिस्ट बनेगी ही बनेगी, आपको पता ही है। प्रोबेशन पीरियड मैंने आपको बता दिया है, प्रोबेशन आपका दो साल का रहेगा, ठीक है। जब से आपने ज्वाइन कर लिया तब से, जब से प्रोबेशन शुरू हो जाएगा तब से ही आपका बॉन्ड भी शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो बॉन्ड भी है दो साल दो लाख का, मैंने बता दिया। बाकी यहाँ पर जो देख रहे हो ना आप, साइन वगैरह क्या कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए, तो सबको पता रहता है भैया। खैर अंडरटेकिंग लगती है जैसे बैंक में लगती है ना वैसे ही, जैसे यहाँ से आप लिखोगे आय पूरा लेकर के यहाँ तक, इसको आपको किसी पन्ने पे पहले लिखना है, है ना, और यहाँ पर अपना नाम लिखना है, फिर इतने को स्कैन करा करके वापस अपलोड कर देना है, ठीक। फोटो वगैरह अपलोड करनी पड़ेगी, सब करना पड़ेगा, फीस वगैरह मैंने आपको बता दी है, है ना। और ये Indian Bank की वेबसाइट पे जाइए, देखिए एसएमएस के माध्यम से आपसे बात कर सकते हैं, है ना, आ, आपके आ, मेल कर सकते हैं आपको कोई चीज़ें, तो थोड़ा सा अपने नंबर और मेल आईडी को आ, अच्छा रखिएगा, साफ रखिएगा, उसी के थ्रू आपसे ये बातचीत करेंगे, ठीक है ना। बाकी ऑनलाइन फॉर्म तो आपसे भरा ही जाएगा, मुझे पूरी उम्मीद है। इसमें यही सब चीज़ थोड़ी थोड़ी बताएगी, जैसे बैंक का भरते हो ना बिल्कुल वैसे का वैसा ही है, ठीक है। ये मैं आपको थोड़ा सा ना लिंक वगैरह भी दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में जाना, लिंक देख लेना आप, ठीक है। और ये यहाँ पे खत्म हो जाता है। ये आ जाइए टेस्ट सेंटर देख लीजिए। मान लो आप चंडीगढ़ से हो तो आपको चंडीगढ़ और मोहाली ही मिलने वाला, बिहार से हो तो पटना, पूर्णिया, असम से हो तो गुवाहाटी, अरुणाचल प्रदेश से ईटानगर और नाहरलगुन गाँव, सॉरी मैं गलत पढ़ रहा हूँ, छत्तीसगढ़ में रायपुर और बिलासपुर ही है। दादर एंड नगर हवेली या दमन एंड दीव, इनका एक ही सेंटर है सूरत, है ना। गोवा का पणजी है, हरियाणा का अंबाला, ऐसे करते करते लक्षद्वीप का कावरत्ती, मध्य प्रदेश में देखो एक ही है भोपाल, महाराष्ट्र में आप देख सकते हो काफ़ी है, ठीक है ना। मणिपुर में इम्फाल, मेघालय का शिलोंग, मिजोरम का आइजोल, ठीक है, नागालैंड का कोहिमा, उड़ीसा की भुवनेश्वर, पुडुचेरी, अमृतसर, खैर ऐसे करते करते आप देख सकते हैं। और ये वही बताया गया कितने कितने होना चाहिए, जैसे कि फोटोग्राफ जो पासपोर्ट साइज़ है वो तीन महीने ज़्यादा पुराना ना हो, कलरफुल हो, लाल आंखें ना आ रही हो, मुंडी इधर उधर ना हो, चश्मा ना पहना हो, टोपी ना पहनी हो, ये सब बता रिलैक्स फेस होना चाहिए, साइज़ इतना कुछ होना चाहिए बीस से पचास के बी के आसपास का, ठीक है ना। ऐसे ही आपका सिग्नेचर वगैरह भी दस से बीस के बीच में होना चाहिए, कैपिटल लेटर में नहीं होना चाहिए। लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन आएगा वो भी बीस से पचास के बी का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सबसे बढ़िया होता है ऑनलाइन चले जाओ, वहाँ जा कर के भर दो, ठीक है ना। ये लो, ठीक है, क्लियर है कहानी, है ना। तो यहाँ पे ये फॉर्म खत्म हो जाता है। आइए मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ इसकी वेबसाइट वगैरह कैसी क्या दिखेगी। यहाँ पर आ जाइए, ये है इसकी वेबसाइट डिटेल्ड, ये मैं आपको दे दूंगा, ठीक है ना। ये लिंक है यहाँ पर, ये लिखा हुआ है, ये देखो, ये अभी मैंने जो हाईलाइट हुई ना आपको, ये लिंक है, तो मैं ये आपको पूरा दे दूंगा। आप यहाँ से पीडीएफ भी डाउनलोड करके खुद से भी देख सकते हो। और ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो कहाँ कैसे मिलता है बताता हूँ एक बार। जैसे मान लीजिए आप उनके होम पेज पर हैं तो आपसे पूछेगा हिंदी इंग्लिश, आप इंग्लिश पे टच कर देना या हिंदी तो हिंदी कर देना। आपको ना यहाँ देखना ज़रा ध्यान से, ये ये दिख रहा है नीचे कैरियर, ये नीचे मिलता है इनका ऑप्शन, ये रहा कैरियर, इसको आप टच कर दो एक बार, ठीक है ना। टच हुआ, हो गया, अभी हो गया। अब देखो ओपन हो गया। जैसे ही ओपन हो गया ना तो देखो नई नई इनकी वैकेंसी जो है वो मिल जाएगी, जैसे पीओ की, क्लर्क की, अभी ये तो ओपन चल ही रहा है Indian Bank का। फिर नीचे आप देखोगे यहाँ पर ये लिखा हुआ है, देखो जरा, recruitment of local bank officer, इसको एक बार टच करना, नीचे स्लाइड होगा, दिख रहा होगा वो, क्लिक here for registration करनी तो यहाँ पर, और अगर आपको ADVERTISEMENT चाहिए तो यहाँ से। बाकी मैं इसके लिंक भी डायरेक्ट दे रहा हूँ, है ना, ADVERTISEMENT की पीडीएफ भी यहाँ से मिल जाएगी। और ये और रजिस्ट्रेशन पे, क्योंकि अगर आपको भरना है फॉर्म तो यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दो, है ना। क्लिक नहीं हुआ क्या, ये हो गया। देखो ये बोलेगा नए विंडो पे जा रहे हैं, तो भाई नए विंडो पे ये आ गए। देखो देखा है आपने, ऐसा फॉर्म आपने कई बार भरा होगा, ठीक है ना। तो ये है पूरा, ये सब डेट वगैरह बताई गई है, यहाँ पर आपको भरना है। पहले तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना, ये पीले वाले पे ये फॉर्म हो जाएगा। फिर अपना फॉर्म आप फटाफट से भर दीजिए, जो भी जैसा भी दिख रहा है, नाम, डेट, मोबाइल नंबर कंफर्म ये कर दो। ओटीपी आएगा, फिर वापस आना है और फिर कहाँ जाओगे अब आप, है ना, फिर कहाँ जाओगे, फिर जब आप ये भर लोगे, है ना, एक सेकंड रुको ज़रा, चलो कोई बात नहीं, शायद नेट की दिक्कत आ रही है, ठीक, कोई बात नहीं। मेरे ख्याल से दोस्तों आपको समझ में आ गया जब मैं आपको बता रहा था, है ना, यहाँ तक बता दिया। इसके बाद तो फिर तो वो फॉर्म आप भर ही लेंगे। फिर भी दिक्कत आए तो मैं बेस्ट मेथड बताता हूँ आपको, टाइम लॉस होता है इस सब में, इससे अच्छा आप ऑनलाइन चले जाओ और वहाँ जाके भर लें। ऐसे वीडियोस के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, है ना। और मेरा जो है एक इंस्टाग्राम पेज भी है डिस्कशन विद Manoj नाम से भी, आप वहाँ पे भी मुझसे बात कर सकते हैं। कई लोग बात करते भी हैं, मैं उनके जवाब देता हूँ। कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं उसमें भी जवाब दूंगा। कभी कभार लेट हो जाता तो परेशान मत होइएगा, मैं जवाब ज़रूर दे दूंगा आपको, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आपने जो सुना उसके लिए, है ना, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। धन्यवाद।